कि आपका स्वागत है हम लोग पढ़ रहे थे कविता लॉट कर आऊंगा फिर हमने यह कविता पूरा कर लिया है आज हम लोग इसका प्रश्ण उतर देखेंगे और उससे पहले हम लोग कुछ अबजेक्टिव प्रश्ण भी देखेंगे क्योंकि आपके परिक्षा में अबज दिख लेते हैं इसको यह कविता पर ही आधारी थे लॉट कर आऊंगा फिर कविता है यानि यह कविता क्या है इन चारों आप्शन में से यह कविता क्या है पहला राश्ट्रिये चेतना की भी राश्ट्रिये धरोहर की सी राश्ट्रिये आवाम की डी राश्ट्रिये सत्ता की तो अप याद करिये जब हम ल suffering कभिता पढ़ रहे थे तो ये कभी त्सक्के बारे में बताता है तो ये कभी के रास्ट्र प्रीम के बारे में बताता है, तो इसलिए सही उत्तर होगा, A. राष्ट्रिये चेतना की, अगला प्रश्ण देखते हैं, दूसरा, जिवनान तास को जाना जाता है, तो यानि उसको उनको इल्मे से किसके रूप में जाना जाता है, A. बांगला के आधुनिक कवी के रूप में, B. हिंदी के सहित्तिकार के रूप में, C. मराथी के हाथ से कवी के रूप में, D. इनमे से सभी, तो जिवना नंदास जी एक बंगाली कवी है तो यह इनकी जो भी कविता होती है वह बांगला में लिखी जाती है तो इसलिए इसका सही उत्तर होगा बांगला के आधुनिक कवी के रूप में तो रमिद्र नाठ टगोर के बाल अगर किनी की कवीता बहुत प्रसिध और प्रजलित है तो वह है जिवना नंदास जी तो हमें यह कवीता हिंदी में कैसे प्राप्त हुई उसको हिंदी भासा में भासांतरित किया गया तीसरा प्रस्ण है कभी किसके आमंतरन पर आने की बात कहता है तो कभी लोट कर फिर से उसी धर्ती पर जन्म लेना चाहते हैं लेकिन कवीता में जिक्र किया हुआ है कि किसी के आमंतरन पर आएंगे तो वह क्या है option A, खेत और खलिहानों के B, मजदूर और पिसानों के C, नदियों और मैदानों के D, पितावाग और पुत्र के तो सही उत्तर है C, नदियों और मैदानों के कवीता के कुछ पंक्तियों में बताते हैं कि अगर बंगाल की नदिया और मैदान उन्हें फिर से बुलाएंगे तो वह फिर से बापस आएंगे अगला प्रश्न देखते हैं जिवनानन दास का कावे संकलन है A, तो उनमें से कौन सा उनका कावे संकलन है A, महा प्रित्वी, B, जरापालक, C, महा बिहंगम, D, इनमें से सभी तो ये जो सारी कावे संकलन है ये सब जिवनानन दास जी का है तो इसका सही उत्तर होगा D, इनमें सभी अगला प्रश्न है जिवनानन दास की स्रेष्ट प्रेम कविता है तो यानि इवा कविता जो सबसे स्रेष्ट है और इसके लिए इन्हें पृस्कार भी मिला है तो ओप्शन है A, बनलता सीन B, जरापालक C, रूपसी बांगला D, धूसर पांडूलिपी तो इसका सही उत्तर है ओप्शन A, बनलता सीन तो इसी तरह से objective प्रशन पर इच्छा में आते हैं तो कविता को ध्यान से आप लोग पढ़े तो वीडियो को अच्छे से देखें तो आप सभी उत्तर सही से कर पाएंगे अब हम लोग subjective प्रशन देख लेते हैं या पाठ के ही दिये गए प्रशन है तो सबसे पहला प्रशन है कभी किस तरह बंगाल में एक दिन लोटकर आने की बात करता है यानि कभी बंगाल में लोटकर आना चाहते हैं तो किस तरह का बंगाल का बर्नन करते हैं तो इसमें आपको बंगाल का बर्नन करना है तो उत्तर है बंगाल के घास के मैदान, कपास के पेड़, बनों में पच्छीयों की चहचहात, एवं सारस की सोभा अनुपम छवी निर्मित करते हैं बंगाल की इस अनुपम शुशूवित एवं रमनिय धर्ती पर कभी उनर जनम लेने की बात करते हैं तो इसमें आपको बंगाल के अव्याख्या करना है कि इस तरह के बंगाल के अव्याख्या कभी ने कविता में किया है तो घास का मैदान, कपास का पेड़, बन, पक्छी तो यह सब आप अपने उत्तर में लिखेंगे अगला प्रश्ण है कभी अगले जीवन में क्या-क्या बनने की संभावना व्यक्त करते हैं और क्यूं तो इस पे जब हम लोग कभी था पढ़ रहे थे तब भी मैंने जोर दिया था कि कभी किस-किस जीवों के रूप में पुनर जनम लेनी की संभावना व्यक्त करते हैं तो कभी अपनी मात्र भूमी प्रेम में विहल होकर यानि उनकों अपने मात्र भूमी के प्रक्ति प्रेम इतना बढ़ गया है कि वह फिर से जनम लेना चाहते हैं वह किस जीव भी जीव के रूप में जनम ले पर बंगाल की धरती पर तो उसमें से अवाबिल जो एक पच्छी है तो इसलिए चिरिया लिखा हुआ है आप लोग उसको अवाबिल ही लिखे या तो अवाबिल के रूप में या कौवा, हंस, उल्लू, सारस यह भी एक पच्छी है बनकर पुनह बंगाल की धरती पर अबतरित होना चाहते हैं तो यह सब याद रखिएगा अवाबिल, कौवा, हंस, उल्लू, सारस अगला प्रश्ण देखते हैं अगले जनम में बंगाल में आने की क्या सिर्फ कभी की इच्छा है स्पस्ट कीजिए तो बोलते हैं कि सिर् उनकी आने की इच्छा है क्या तो उत्तर है अगले जनमों में बंगाल में आने की प्रवल इच्छा तो कभी की हैं ही लेकिन इसकी अपच्छा जो बंगाल प्रेमी है जिन्हें बंगाल की धर्ती के प्रति आस्था और विश्वास है, कभी उन लोगों का भी प्रतिनिदित कर रही है। जो बंगाल के हैं, जो बंगाल प्रेमी हैं, उनके जो बंगाल के प्रति जो आस्था प्रेम हैं, उसको विवा इस कभीता में दर्शाते हैं। उत्तर है, संध्याकाल जब ब्रह्मान में अंधेरा का बातावरण उपस्तित होने लगता है, उस समय सारस के जुंड अपने घौसलों की और लोटते हैं। तो कभी किस अंधेरी की बात करें, संध्याकाल का वह अंधेरा या जब बादल आ जाते हैं वह अंधेरा, उस समय जब सारस बच्छी जुंड बनाकर अपने घौसलों की तरफ लोटते हैं। उसकी सुंदर्ता का व्याख्या करते हैं। यह सुंदर्तम दृष्य कभी को भाता है, यानि कभी को बहुत अच्छा लगता है, और इस मनोरम छवी को अगले जनम में भी देखते रहने की बात कहता है। तो आप इसको थोड़ा सा अपने भासा में भी लिख सकते हैं, क्योंकि सभी स्टूडेंट की भासा अलग-अलग होती है, तो थोड़ा सा आप इसको अपने भासा में भी लिख सकते हैं। यहां पर वह सुन्दर्ता का द्रिश्विम बहुत अच्छा लगता है कभी के मन को सुन्दर्ता देखने लाग है इस तरह से अगला प्रस्द है कविता की चित्रात्मक्ता पर प्रकास डाले है wondering कवी इस कविता में किस किस चित्र का वर्णन किया गया है whistle के रूप में उसका आपको उसी कर प्रकास डालना है याना है then प्रस्तुत कविता की भाशा शैली भी चित्रमई हो गई है यानि वह जो भाशा शैली है भावी एक तरह से चित्रमई है प्रकित्तिक वर्णन में कहीं कहीं अनायस ही चित्रातमक्ता का प्रभाब भी है तो बोल रहे हैं कि जब कविता में प्रकित्तिक यानि जो नेचर है हम उसका जब व्याख्या हो रहा है उसके बारे में जब पविताबदार हैं तो वहां पे भी अपने आप ही अनायस मतलब अपने आप ही उसका चित्रात्मक्ता का प्रभाब पढ़ रहा है जैसे कि खेत में हरे भरे लहलहाते धान कटल की छाया हवा के चलने से जूंते हुई व्रिचों की टहनिया जूले के चित्र की रूप रेखा चित्रित है तो इन सब एक तरह से किसी द्रिश्य को चित्रित करते हैं वही चित्रतमक्ता की बात हो रही है तो इन सब का जिक्र कविता में है आकास में उड़ते हुए उल्डू और संध अभ्याकालीन लोटते हुए सारस के जुन्ड के चित्र हमारे मन को आकर्षित करते हैं। तो इन सब चित्रों के बारे में कविता में बात की गई है। तो आप उसको अच्छे से याद कर ले। प्रश्न उत्तर आप लोग अपनी कॉपी में लिखते जाए। अगला प्रश्न है कविता में आए बिम्बो का सांदर्य सपस्ट करिए। तो जिसमें बिम्ब की वात हुई है कविता में उसकी सुन्दर्ता का व्याक्या आपको अपने उत्तर में करना है। कवि ने प्राकेतिक सांदर्य के वातवरन में बिम्बो की स्थापना सांदर्य पूर्ण चित्रे में शैली में किया गया है बंगाल की नव यूवतियों के रूप में अपने पैरों में घुंगरु बांधे का विम्ब उपस्तित किया है तो बंगाल की जो नव यूवति जो किशोरिया लड़किया है उरके पैरों में घुंगरु बांधे का विम्ब प्रस लौट कर आउंगा फिर कभीता के सिर्शक की साथ थर्पता स्वष्ठ करिए तो यह जो कभीता का जो शिर्शक है जो एक तरह से आप हेडिंग बोलने यह कभीता का जो नाम है उसका ही अर्था में समझाना है और किस तरह से यह कभीता पर बैठता है वह बताना है तो यहां उद्देश के अधार पर सिर्शक रखा गया है यह कभी का क्या उद्देश है कभी की उतकट इच्छा मात्र भूमी पर पुनर जर्म की है यह कभीता परिचे में हमने यह लाइन है आप वहीं से लिया हुआ है आप लोग भी इसको ले सकते हैं कभी की उतकट इच्छा मात्र भूमी पर पुनर जर्म की है इससे कभी के हिर्दय में मात्र भूमी के प्रति प्रेम दिखाई पड़ता है शिर्शक कभीता के चातूरदिक खूंती है शिर्शक को केंद्र में रखकर ही कभीता की रजना हुई है अधना इ हिंदू है शिर्सक हेडिंग जो है एकदम सेंटर में है तो बार-बार कविता के हर एक लाइन में दिखाई देता है कि कैसे उनकी प्रवल इच्छा है फिर से वंगान में उनर्व जन्म लेने की और यह इसी बात को स्पेश्ट कर रहा है लौट कर आऊंगा फिर अगला प्रश्ण है कभी अगले जन्म में मनुष्य होने पर क्यों संदे करता है क्या कारण ये टवरगिन्ना वला ना होगा क्या कारण हो सकता है तो कभी फिर से मनुष्य जीवन में लेंगे कि नहीं यह संदे करते हैं कैसे पता चलता है क्योंकि वह बोलते हैं कि अगर मैं मनुष्य में जनम नहीं लिया तो हो सकता है अबाबिल, कौवा, हंस, सारस यह सब बनकर लॉटू या उल्लू बनकर तो क्योंकि किसी को अगले जनम के बारे में, पुनर जनम के बारे में पता नहीं है कि अगले जनम में कोई मनुष्य के रूप में ही जनम लेगा या पशू के रूप में या पच्छी के रूप में या किसी की रिमकोरी के रूप में तो इसलिए वह संदे करते हैं क्योंकि किस में हम लोग हुमारा पुनरजनम होता है की नहीं हा होता है तो किस रूफ में होता है तो और यही कारण है क्योंकि यह सब संभावनाः लग बाते करते हैं जा कोई मज़ замs रहे करते हैं सबसे। वि estos नहीं है इसलिए आपके परिग्ष्में आता है डिरेक्ट कविटा का जो कुछ पंक्तियां होते हैं उसको ले लिया जाता है और आपको वो बोला जाता है कि उसका व्याख्या करें जैसे ले लिया जाए बनकर शायद हंस में किसी किशोरी का भूंगरू लाल पैरों में तैरता रहूंगा बस दिन दिन भर पानी में दंद जहां होगी ही भरी घ कि तो इसका विए-खैस पश्ड करें तो अगर अपने कविता का भावार्त अच्छे से सुना होगा तो आसे भी अपले सकते हैं लेकिन इस तरह का भावार्त जा फोन दुक्ति कसी कविता से हैं तो आप लोग लिखें कि प्रस्तुत पंग्ति यह लृट करांगा कविता के लिया गया है जिसके लेखक है जिवनानन दाह्त्री या फिर आप लिख सकते हैं कि यह कविता प्लॉट कर आऊंगा वह फिर च Cametı जो जिवनानन दाह्त द्वारा रजित किया गया है है I is अंश में कभी बंगाल और मतलब इस में क्या कभी बोलते हैं तो कभी बंगाल की भूमी परबार पर जण लेने की उत्कट इच्छा को अभीव्यक्त करते हैं। यह सब आपके कविता परिज्जे में हैं और या कविता से ही हैं। कुछ भी आपको बाहर से नहीं पूछा जाता है कविता में यहां कभी तो अब इसका आप लोग पहले यह आप बता दे कि कविता कहां से है उसके ले कवी कौन है और कवी क्या कहना चाहते हैं उसके बाद अब इसका अर्थ व्याख्या करें कि यहां कवी बंगाल में एक दिन और घुऑ्गुरू के बिंब शैली में अपने आपको उपस्थित करना चाहते हैं तो हण्स के रूप में जन्मले या किसी के शोरी के घुऑ्गुरू जहां कि किशोरिया पैरों में घुगुरु बांद कर हंस के समान बधा में अपनी नाच से लोगों को आकरशित करती है तो यानि जैसे किशोरिया अपने पैरों में घुगुरु बांद कर निर्थे करती है उसी तरह वहंस के रूप उनका नित हंस के नित की तरह सुन्दर दिखाई दे वही स्वारूप मैं भी धारन करना चाहता हूँ यानि कभी धारन करना चाहते हैं यहां तक कि बंगाल की नदिया में तैरनी की एक अलग आनन्द अनुभूती होगा अनुभूती मिलती है यहां क क्यारियों में यहां तार्नी की बात किरना है तो कहां पर लृएंघ के दिशल्पार के नदी उख्णे यहां के क्यारियों में में भी उगने वाली घंध कितनी मनमुहक एं सो ओल रहे हैं कि वहां जो घास है उसकी घास की जो गंद है वह भी पहुत मनमुहक है यह तो बंगाल प्रांति यहीं समझ सकते हैं इस प्रकार कब partnerships की भावना जबाहित होकर हर्दिक इच्छा को प्रकट किया है यानि अपनी खुशी को जाहिर किया है अगला पंक्ति है खेत है जहां धान के बहती नदी के किनारे फिर आऊंगा लोट कर एक दिन बंगाल में तो इसका तो इसका भी आप बहरी करेंगे कि प्रस्तुत पंक्तियां हिंदी पार्ट लोट कर आऊंगा फिर कविता से लिया गया है जिसके कभी है जिवनान दाश्री और इसमें उनका बंगाल के प्रति जो मात्रभूमी के प्रति जो प्रेम है वह दर्शाता है वह फिर से जन्म लेना जाते हैं बंगाल में कभी ने बंगाल के प्राकिप्तिक सौंद के साथ वहां के खेतों में उखने वाली धान की फसलों का मनमोहन चित्र यहां पे बंगाल में धान होता तो कभी बात कर रहे हैं धान की खीते की तो बिहार में तो साल में एक बर धान की फसल होती है लेकिन बंगाल में साल में दो बर धान की फसल होती है तो इसलिए कभी कहते जहूंत है कि वहीं पर आना चाहते हैं, खेत हैं जहां धान के, जहां पर बहती है नदी। Meaning 2019 फिर लौट कर आऊँगा लोटकर एकक दिन बंगाल में। जहां कल-कल करती हुई नदियां की धारा अनायस ही लोगों को आकरशित कर लेती है यानि जहां पे नदी बहती है और जो नदी की धारा होती है वे लोगों को बहुत ही आकरशित करती है वहां ही मैं जन्म लेना चाहता हूँ यहां असपस्ट है कि कभी अपनी भावना को स्वच्छन स्वरूप प्रधान करते हैं तो कभी कैसे व्याख्या करते हैं कि जहां कैसे सुंदर्ता को व्याख्या कर रहे है बंगाल की जहां खेतों में धान की लहलहाती खेत है जहां पे नदी बहती है और नदी के बहने से जो सुंदरता होती है वह भी देखने लायक होती है वहीं पर यह लोट कराएंगे एक दिन कहां बंगान में तो इस तरह से आप इसको लिखिएगा व्याख्या करिएगा यह नहीं कोई भी पंक्ति आ सकती है तो दो पंक्ति हैं जो आपके अभ्यास में द ज्यान दे और लिखनी के इस फॉर्मिट की उपर भी क्यूंकि आप जो परिच्छा जांच कर रहे हैं उनको यह नहीं पता है कि आपको कितना ज्यान है लेकिन आप जो भी अपनी उत्तर पुस्तिका में प्रस्तुत करेंगे उसी के अधार पे आपको नंबर मीलेंगे तो इसलिए आप लोग उत्तर को सही धंग से लिखें तो आशा करती हूं कि आपको यह पार्ट समझ में आया होगा मिलते हैं फिर अगले पार्ट को लेका धन्यवाद